बच्चों, आज हम आपका हिंदी साहित्य में पाठ दो दादी माँ पढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले इस पाठ के जो लेखक हैं उनका संक्षिप्त जीवन परिचय मैं आपको देती हूँ। इसके लेखक कौन है? श्री प्रसाद सिंह जी हैं, जो हिंदी साहित्यकार थे। उनका जन्म वाराणसी में 19 अगस्त 1928 को हुआ था, है ना। और इनकी शिक्षा जो हुई थी, पूर्ण शिक्षा बनारस विश्वविद्यालय में हुई थी, है ना। इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। इनकी जो रचनाएँ हैं इसमें औरत, है ना, अलग अलग वैतरणी, अंधकूप, नीला चाँद आदि थे, है ना। इन्होंने जो साहित्य लिखे उनमें उपन्यास, कहानी, निबंध आदि लिखे हैं, है ना। और इनकी मृत्यु 28 सितंबर 2008 को हुई थी। अब हम पाठ को स्टार्ट करते हैं, शुरू करते हैं। कमजोरी है अपनी, पर सच तो यह है कि जरा सी कठिनाई पड़ते बीसों गर्मी, बरसात और बसंत देखने के बाद भी मेरा मन सदा नहीं तो प्राय अनमना सा हो जाता है, है ना। जो लेखक है, ये पाठ से आपको पता चल रहा है किसके है, दादी माँ। तो किसकी दादी माँ की बात कर रहे हैं यहाँ पर लेखक? अपनी दादी माँ की बात कर रहे हैं, है ना। उसने कहा कि यहाँ पर उन्होंने बोला कि कमजोरी, उनकी जो कमजोरी है कि सच की जरा सी कठिनाई पड़ते ही क्या होता है, उनको बहुत दिक्कत होती है, है ना, बहुत प्रॉब्लम आती है उन्हें। और उन्होंने कहा कि, कि सदा नहीं होता बल्कि कभी-कभी हो जाता है, उदास सा मेरा मन हो जाता है, है ना। तो मेरे जो शुभचिंतक हैं मित्र मुँह पर मुझे प्रसन्न करने के लिए आने वाली छुट्टियों की सूचना देते हैं और पीठ पीछे मुझे कमज़ोर और जरा सी प्रतिकूलता से घबराने वाला कहकर मेरा मजाक उड़ाते हैं। उन्होंने कहा कि जो उनके दोस्त मित्र हैं, है ना, जब आते हैं तो उन्हें छुट्टियों की सूचना देते हैं, बताते हैं कि छुट्टियां हैं, है ना, और उनके पीठ पीछे जाकर बोलते हैं कि ये तो क्या है, बहुत जल्दी घबरा जाता है, मतलब कोई जो भी प्रॉब्लम आती है, दिक्कत आती है, उससे जल्दी घबरा जाता है और उसके पीठ पीछे उसका मजाक बनाते हैं वे, है ना। मैं सोचता हूँ अच्छा अब कभी उन बातों को ना सोचूंगा, ठीक है जाने दो, सोचने से ही होता क्या है, है ना। तो उसने कहा, तो वो बोलते हैं कि मैं उस चीज़ से मैं बोलता हूँ कि मैं कभी भी इस चीज़ों से नहीं घबराऊंगा और ना उनके मजाक का कोई अपने दिल पे बात को लूँगा, है ना। तो उन्होंने कहा कि मैं अब कभी उन बातों को नहीं सोचूंगा, जाने देता हूँ, है ना। उसे सोचने से होता ही क्या है, पर बस पर मेरी आंखों के सामने शरद की शीत किरणों के समान स्वच्छ शीतल किसी की धुंधली छाया नाच उठती है। तो उन्होंने कहा कि जैसे मैं सोचता हूँ कि ये चीज़ें याद नहीं करूँगा, लेकिन क्या होता है, शरीर की जो सी जो किरणें होती है, मतलब जो सूरज की जो किरणें होती है, कैसे देती है, बिल्कुल ठंडी होती है, है ना, किरणें तेज़ नहीं आती रोशनी, है ना। तो उसने कहा कि समान स्वच्छ शीतल, स्वच्छ माने स्वच्छ शीतल के समान ठंडक पहुंचाने वाली धुंधली सी किसी की जो छाया है उनके मन में नाच उठती है। किसकी छाया उठती है? अपनी दादी माँ की छाया उनके मन में उठ जाती है।
मुझे लगता है जैसे क्वार के दिन आ गए हैं। क्वार क्या होता है? आपका बरसात का जो अंतिम जो महीना होता है उसे बोलते हैं क्वार, जब बरसात खत्म हो जाती है है ना? तो मेरे गाँव के चारों ओर पानी ही पानी हिलोरे ले रहा है है ना? तो उन्होंने कहा कि जब बरसात खत्म होने के बाद क्या होता है, चारों तरफ़ क्या होता है, पानी पानी दिखाई देता है उनके गाँव में। दूर के सिवान से बहकर आए हुए मोथा और साई की अधगली घासें, घेवर और बन प्याजा की जड़ें तथा नाना प्रकार की बरसाती घासों के बीच सूरज की गर्मी में खोलते हुए पानी में सड़कर एक विचित्र गंध छोड़ रहे हैं। तो उन्होंने क्या बताया, सिवान मतलब दूसरे जो सीमावर्ती जो इलाके होते हैं उनसे बहा के बहकर आए हुए जो घास होते हैं, मोथा और साई की जो अधगली जो घासें होती है है ना, वो और घेवर और बन प्याजा की जो जड़ें होती है, नाना प्रकार की जो बरसाती घास होती है है ना, वो सूरज की गर्मी में खोलते हुए पानी, जो पानी जिस कीचड़ में वो फंसे होते हैं उसमें खोल जाता है पानी गर्मी से और एक गंदी सी विचित्र सी गंध छोड़ देते हैं, है ना। गंधपूर्ण मतलब कि बहुत गंध बदबूदार बदबू छोड़ते हैं वो। रास्तों में कीचड़ सूख गया है और गाँव के लड़के किनारों पर झाग भरे जलाशयों में धमाके से कूद रहे हैं, है ना। तो उन्होंने क्या कहा कि और उन्होंने कहा कि रास्तों में जो कीचड़ है वो सूख गया है गर्मी की वजह से और गाँव के जो लड़के हैं किनारों पर जो झाग भरे जलाशय हैं, मतलब गंदा जो पानी है उसमें धमाके से कूद रहे हैं, मतलब स्नान कर रहे हैं, नहा रहे हैं उसमें पानी में डुबकियाँ लगाकर। अपने अपने मौसम की अपनी अपनी बातें होती है। तो उन्होंने बताया कि हर मौसम की अपनी अपनी खास बातें होती है है ना। आषाढ़ में आम और जामुन ना मिले, उन्होंने आषाढ़ के महीने की बात करी कि उसमें आम और जामुन ना मिले, ना। आषाढ़ में क्या होता है आपका, जून जुलाई का जो महीना होता है, आषाढ़ में जून जुलाई का जो महीना होता है उसकी बात कर रहा है, उसमें आम और जामुन ना मिले तो चिंता नहीं, है ना। अगहन में चिड़ाऊ और गुड़ ना मिले, अगहन हो गया आपका कौन सा महीना हो गया, नवंबर दिसंबर की बात कर रहे हैं, चिड़ाऊ और गुड़ ना मिले दुख नहीं। चैत के दिनों में लाई लाई के साथ गुड़ की पट्टी ना मिले। लाई क्या होता है आपका, एक एक तरह का क्या होता है, चावल का, है ना, चावल का भुना हुआ दाना जो होते हैं उसको बोलते हैं लाई। और क्या होता है, गुड़ को पट्टी ना मिले तो अफसोस नहीं। पर क्वार के दिनों में इस गंध पूर्ण झाग झाग भरे जल में कूदना ना हो तो बड़ा बुरा मालूम होता है। उसने कहा कि जो क्वार का है ना, तो झागपूर्ण जो क्वार के महीने में जो उसने कहा कि जो झागपूर्ण जो गंध के जलाशय जो भरे होते हैं उसमें जो नहाना नहाना ना हो तो बहुत बुरा लगता है ना। मैं भीतर हुड़क रहा था, है ना। तो उसने कहा कि मैं अंदर ही अंदर क्या कर रहा था, हुड़क रहा था, मतलब दुख दुख हो रहा था उसे अंदर ही अंदर। एक दो दिन, ए, दो एक दिन ही तो कूद सका था। उसने कहा कि एक दो दिन ही मैं कूद सका था, नहा धोकर बीमार हो गया। वो जो गंदे पानी में वो नहाया तो लेखक बीमार हो गए। हल्की बीमारी ना जाने क्यों मुझे अच्छी लगती है। उन्होंने कहा कि ना जाने क्यों हल्का सा बुखार आना उन्हें बहुत अच्छा लगता है।
थोड़ा थोड़ा ज्वार हो, ज्वर हो तो उन्होंने कहा थोड़ा थोड़ा यदि बुखार आए, सिर में साधारण सा दर्द होता है और खाने के लिए दिन भर नींबू और साबू। उसने कहा कि दिन भर क्या होता है, नींबू और साबू दाना जो होता है उसको खाने को मिलता है। लेकिन इस बार ऐसी चीज़ नहीं थी। ज्वार, ज्वर जो चढ़ा तो चढ़ता ही गया, रजाई पर रजाई और उतरा रात के बारह बजे। उसने कहा कि इस बार जो बुखार चढ़ा है ना तो उनको चढ़ता ही गया, मतलब बुखार कम नहीं हुआ। और उन्होंने कहा इतना उनको ठंड लग रही थी, कपकपी छूट रही थी, तो उन्होंने रजाई पर रजाई ओढ़ी होंगी शायद, और रात के बारह बजे जाके उनका वो बुखार नीचे आया होगा। दिन में दिन में मैं चादर लपेटे सोया था, दादी माँ आई, शायद नहाकर आई थी उसी झाग वाले जल में। उन्होंने कहा कि दिन में मैं चादर लपेट के सो रखा था, तो तो उन्होंने कहा कि शायद दादी उसी टाइम नहाकर आई थी और उसी झाग वाले तालाब की वो बात करें जहाँ पे वो नहाते होंगे, है ना, जल में। पतले दुबले स्नेह सने शरीर पर सफ़ेद किनारीहीन धोती धोती सन से सफ़ेद बालों के सिरों पर सख्त टपके हुए जल की शीतलता, है ना। तो उन्होंने कहा कि क्या कहा कि उनकी दादी कैसी थी, पतले, बिल्कुल पतले दुबले हुए से दुबली थी उनकी जो दादी थी, है ना। और उनके जो सफ़ेद बाल थे उनके सिरों से जो टपक रहे थे, पानी की जो बूंदें टपक रही थी सफ़ेद बालों में से, है ना। आते ही उन्होंने सर पेट छुए, तो उन्होंने जब जैसे वो लेटे होंगे लेखक, तो उनकी दादी ने आकर उनका पहले सिर छुआ, फिर उनका पेट छुआ। आंचल की गांठ खोलकर किसी अदृश्य शक्तिधारी के चबूतरे की मिट्टी मुँह में डाली, है ना। तो उन्होंने कहा कि अपने आंचल में से गांठ खोली और किसी शक्तिशाली मतलब किसी चबूतरे की वो मिट्टी लेकर आई होंगी, है ना। उन्होंने मुँह पे डाली, माथे पर भी लगाई उस मिट्टी को। दिन रात चारपाई के पास बैठी रहती, कभी पंखा जलती, कभी जलते हुए हाथ पैर में कपड़े से सहलाती, है ना। तो उन्होंने कहा उनकी दादी दिन रात उनकी देखभाल में लगी रहती थी और उनकी चारपाई के पास बैठी रहती थी, कभी उसको पंखा झेला करती थी, कभी जिनका हाथ पैर में जब जलन होती थी, बहुत बुखार रहता होगा तो उनको कपड़े से सहलाती थी। सर पर दालचीनी का कभी लेप लगाती थी और बीसों बार छू छू कर ज्वर का अनुमान करती और उनका बीसों बार वो छू छू कर देखती थी कि इसका बुखार कम हुआ कि नहीं हुआ, हांडी में पानी आया कि नहीं, उसे पीपल की छाल से छोंका कि नहीं, खिचड़ी में मूंग की दाल एकदम से मिल तो गई है, कोई बीमार के घर में सीधे बाहर से आकर तो नहीं चला गया, आदि लाखों प्रश्न पूछ पूछ कर घर वालों को परेशान कर देती थी, है ना। तो उसकी दादी उनकी कितनी देखभाल करती थी कि हर चीज़ का ध्यान रखती थी कि पीपल की छाल में आपने छोंका लगाया कि नहीं लगाया, खिचड़ी में मूंग की दाल गली कि नहीं गली, गली उनकी, है ना। बीमार तो उसके पास कोई बीमार बाहर से कोई सीधे उसके पास तो नहीं आ गया, इन्फेक्शन ना फैल जाए इसलिए, है ना। आदि जो प्रश्न, कई प्रश्न पूछ पूछ कर घर वालों को परेशान कर देती थी। जब वो घर पे नहीं होती होंगी, वापस आने के बाद पूछती होंगी शायद। दादी माँ को गवई गांव की पचासों किस्म की दवाओं के नाम याद थे। उन्होंने कहा कि जो घरेलू जो उपचार होते हैं उनके दादी को सभी पचासों किस्म की जो दवाइयों के उनको नाम याद थे।
गाँव में कोई बीमार होता, उसके पास पहुँचती और वहाँ भी वही काम, हाथ छूना, माथा छूना, पेट छूना, फिर भूत से लेकर मलेरिया, सर सर साम, निमोनिया तक का अनुमान विश्वास के साथ सुनाती, है ना। तो उन्होंने, है ना तो उन्होंने कहा कि वो कई बार ऐसे करती थी कि उनका माथा छूना, मलेरिया से लेकर उनके जो बीमारियाँ होती थी उनको देखा करती थी। उन्होंने कहा, है ना, तो उन्होंने कहा मूर्छा हो गई, सरसाम मूर्छा हो गई, निमोनिया हो गया, है ना, तो उनका अनुमान के साथ लगाती थी, विश्वास के साथ उनको बताती थी कि क्यों नहीं क्या दवाई खानी है। महा महामारी और विसूचिका के दिनों में रोज़ सवेरे उठकर स्नान के बाद लवंग और गुड़ मिश्री का जलधार, गूगल और धूप सफाई धूप सफाई कोई उनसे सीख ले, है ना। उन्होंने कहा कि महामारी के समय में क्या होता था, जब क्या होता था लोगों को विशेष जो सूचिका होती है, मतलब क्या इसका मतलब होता है आपका, है ना, विषूचिका के दिनों मतलब कि आपके महामारी हैजा, मतलब हैजा जो होता है के दिनों में रोज़ सुबह उठकर स्नान करती थी, है ना, और लवंग और गुड़ मिश्र के, है ना, तो उसकी जो मिश्र दवाई बनाती होगी वो जलधार, गूगल और धूप आदि करके सफाई कोई उनसे सीख ले, मतलब हर चीज़ की वो साफ़ सफाई का भी ध्यान रखती थी और उनका जो घरेलू उपचार होते थे उनको भी वो किया करती थी, है ना। और फिर उन्होंने कहा कि दवा में देर होती, मिश्री या शहद खत्म हो जाता या चादर या गिलाफ नहीं बदले जाते तो वे जैसे पागल हो जाती। उन्होंने कहा कि यदि कोई भी दवाई में कोई कमी हो जाती थी, कोई चीज़ नहीं मिलती थी या ख़त्म हो जाती थी या चादर या गिलाफ नहीं बदले जाते थे तो उनको क्या होता था, बहुत गुस्सा आता था उनकी दादी को कि मतलब ये लोग दवाई का ध्यान नहीं रखते हैं, है ना। तो बुखार हो, बुखार तो मुझे अब भी आता है, है ना। उसने कहा कि दादी के समय की उनकी बातें याद आई तो उसने कहा कि अब मैं बड़ा हो गया हूँ लेकिन बुखार तो मुझे अभी भी आता है, है ना। नौकर पानी दे जाता है। मेस महाराज अपनी मन की पकाकर खिचड़ी या साबू साबू दे जाता होगा उन्हें। उन्होंने कहा कि अभी जब मैं बुखार आते हैं मुझे तो नौकर पानी दे जाता है, दवाई खानी तो खाओ, नहीं खानी तो रहने दो। और जो उनका महाराज होगा खाना बनाने वाला, खिचड़ी बनाकर या साबू बनाकर उसको दे देता है। डॉक्टर साहब आकर नाड़ी देख जाते हैं और कुकेन या मिक्सचर की शीशी की तिताई के डर से बुखार भाग जाता है ना। उसने कहा कि डॉक्टर साहब आते हैं, नाड़ी देखते हैं और कुकेन की जो मिक्सचर की जो दवाई होती है, तिताई मैंने कड़वी से ना, उसके डर से कड़वाहट से सुनकर ही मेरा का बुखार भाग जाता है। पर ना जाने क्यों ऐसे बुखार को बुलाने का जी नहीं होता। उसने कहा कि इस तरह का जो बुखार आता है मुझे, उसको बुलाने का जी नहीं करता, है ना। जो दादी के समय पे था तो उसे लगता था कि मुझे बुखार आता रहे और दादी इस तरह से हमारी देखभाल करते रहे, लेकिन उसने कहा कि अब इस तरह के जो बुखार आते हैं इनको आने का, बुलाने का मेरा मन नहीं होता है। किशन भैया की शादी ठीक हुई। दादी माँ के उत्साह और आनंद का क्या कहना, दिन भर गायब रहती। सारा घर जैसे उन्हें सर पर उठा लिया हो। पड़ोसी ने आती बहुत बुलाने पर दादी माँ आती, बहन बुरा न मानना, कार पर, परोजन का घर ठहरा, एक काम अपने हाथ में हाथ से ना करूँ तो होने वाला नहीं, है ना। तो उन्होंने कहा जब उसकी किशन भैया की उनकी शादी हुई होगी तो दादी माँ उत्साह से और आनंद से भर गई और दिन भर गायब रहती, काम पे लगी रहती होंगी शायद उनके जो तैयारी करी होंगी, है ना। घर जैसे उन्होंने सारा घर उन्होंने सिर पे उठा रखा था। जो लोग आते थे वहाँ पर शादी के घर में, उनके बहुत बुलाने पर दादी आती थी, फिर कहती थी कि भाई बुरा मत मानना, मैं इसलिए देर से आई कि घर में शादी ब्याह के बहुत काम होते हैं जिसकी वजह से मुझे देर हो जाता। एक फिर उनको बोलती थी कि वो एक काम भी यदि मैं अपने हाथ से ना करूँ तो वो काम होने वाला नहीं है, मतलब सारा काम मुझे ही करना पड़ता है। जाने उनको यूँ सभी जानते थे कि दादी माँ कुछ करती नहीं थी और सबको पता था कि दादी माँ काम तो कुछ नहीं करती थी, पर हमेशा चक्करडन रहती थी, मतलब इधर से उधर घूमती रहती थी। पर किसी काम में उनकी अनुपस्थिति वस्तुतः विलंब का कारण बन जाती है ना। उसने कहा कि पर किसी भी काम की वजह यदि वो वहाँ पर नहीं होती, कोई काम करना होता था और दादी माँ नहीं है तो वो काम देर देर से होता था, क्योंकि जब तक दादी माँ नहीं आएगी तो वो काम होगा ही नहीं, है ना। उन्हीं दिनों की बात है, एक दिन दोपहर को मैं घर घर पर लौट घर में लौटा, बाहरी निकसार में दादी माँ किसी पर बिगड़ रही थी। देखा पास के कोने में दुबकी रामी की चाची खड़ी है, है ना। उन्होंने कहा कि एक दिन वो कभी घर लौटे होंगे तो बाहर जो है उनकी जो दादी है किसी पर चिल्ला रही थी, जोर जोर से चिल्ला रही थी। तो उसने कहा कि देखा कि मतलब निकलने वाला जो मार्ग होता है, है ना, दरवाजे के दहलीज पर खड़ी होंगी और किसी को जोर जोर से डांट रही थी वो, है ना। तो उसने बाहर आके देखा तो कौन था कि रामी की जो चाची है वो थी, है ना। तो उसने कहा कि क्या कहा उन्होंने, उन्होंने कहा कि तो उन्होंने क्या कहा, सोना होगा धन्नो, रुपए मैं सूद के आज दे दे, तेरी आंख में तो श्रम नहीं है, मांगने के समय कैसी आई थी, पैरों पर नाक रगड़ती फिरी, किसी ने एक पाई भी ना दी, अब लगी है आजकल करने आजकल करने, फसल में दूंगी फसल में दूंगी, अब क्या तेरी खातिर दूसरी फसल कटेगी। तो दादी माँ उसको बहुत जोर जोर से डांटी थी। उसने कहा कि अब नहीं होगा धन्नो, अब अब तो तू मेरा जो है जो सूद ब्याज सहित सारा लौटा दे मेरा पैसा जितना भी लिया है तेने, और तेरी आंखों में बिल्कुल शर्म नहीं है आप तो, है ना। और कैसे आई थी जब तुझे पैसे चाहिए थे तब तो तेने नाक लग रहा था कि आप एक एक पाई में आपको लौटा दूंगी और आपकी जब मेरी फसल कटेगी तो उसमें आपके सारे पैसे दूंगी। उसने कहा फसल भी कट गई लेकिन अभी तक तेने मुझे पैसे नहीं दिए, क्या अब दूसरी फसल का इंतजार करूँ तुझसे पैसे मांगने के लिए। दूंगी मालकिन। रामी की चाची रोती हुई दोनों हाथों से आंचल पकड़े दादी माँ के पैरों की ओर झुकी। बिटिया की शादी है, आप न दया करोगी तो उस बेचारी का निस्तार कैसे होगा, है ना। तो उसने कहा कि दादी माँ कि आप क्या मतलब कि आप नहीं करोगे तो कौन करेगा। उसने कहा मेरी बेटी की तो शादी है, और उसके पैरों में पड़ पड़ के चिल्ला रही, वो गिड़गिड़ा रही थी वो। उसने कहा तो उसने कहा कि मेरी बेटी की शादी है और आप ही नहीं करोगे, उसकी बेचारी पर दया नहीं करोगे तो उनका, उसका जो है निस्तार माने छुटकारा मतलब उसको किस तरह से उसका ब्याह होगा। हट हट, अभी नहा के आई हूँ। दादी माँ पीछे हट गई, जैसी पैर छूने लगी होगी तो दादी माँ ने उससे कहा कि दूर हट जा, मैं अभी नहा के आई हूँ, मुझे छूने की ज़रूरत नहीं है। जाने दो दादी, मैंने इस अप्रिय प्रसंग को हटाने की गरज से कहा, बेचारी गरीब है, दे देगी कभी। फिर उसने, जो लेखक था उसने अपनी दादी से कहा कि दादी दे देगी, बेचारी गरीब है, कभी ना कभी आपके पैसे लौटा देगी। चल चल, चला है समझाने। तो उसने उसने लेखक को भी उसकी दादी ने डांट दिया। उसने कहा कि मुझे समझाने चला है कि मुझे कब पैसे मांगने कब नहीं मांगने। मैं चुपके से आँगन की ओर चला गया। कई दिन बीत गए, मैं इस प्रसंग को एकदम भूल सा गया था। फिर उन्होंने कहा कि, तो उसने कहा कि दादी ने जब उसको डांटा तो वो वापस आ गया। उसने कहा इस बात को मैं भूल गया, कई दिन हो गए, है ना। तो एक दिन रास्ते में रामी की चाची मिली, वह दा, दादी को पूतो फलो दूधो नहाओ का आशीर्वाद दे रही थी, है ना। तो उसने कहा कि एक दिन रास्ते में उसको कौन मिली, वो रामी चाची, है ना, जिनसे जिसने दादी से पैसे लिए थे, और वो दादी वह दादी को पूतो फल मतलब खूब आशीर्वाद दे रही थी। मैंने पूछा क्या बात है धन्नो चाची, तो उसने, है ना, तो उसने विवल होकर कहा, उरीन हो गई बेटा, भगवान भला करे हमारी मालकिन का, कल ही आई थी, है ना। तो उसने कहा कि बहुत खुश हो रही, खुश होकर उसने कहा कि आप भगवान आपकी दादी का बहुत भला करे, हमारी मालकिन तो बहुत अच्छी है, मतलब बहुत तारीफ कर रही थी। तो उसने बोला कि वो कल ही आई थी, पीछे का सभी रुपया छोड़ दिया, ऊपर से दस रुपये का नोट देकर बोली, देखो देखना धन्नो, जैसी तेरी बेटी वैसी मेरी, दस पाँच रुपये के लिए हंसाई ना हो, देवता है बेटा देवता। तो उसने कहा कि आप, उसने जो पैसे का जो पहले का जो पिछला हिसाब था सब माफ़ कर दिया, ऊपर से दस रुपये भी दिया। उन्होंने कहा कि अपनी बेटी की शादी खूब अच्छी तरह से करना, है ना। उसने कहा कि कहीं थोड़े बहुत पैसे कम पड़ेंगे तो मेरे से ले लेना, मतलब आपकी जग की कोई हंसाई ना हो, है ना। तो लड़का क्या है, बहुत अच्छा है, इसलिए उसके साथ उसकी शादी कर दो, ठीक है ना। तो उस रोज़ तो मैं, उस रोज़ तो बहुत डांट रही थी, मैंने पूछा। फिर उन्होंने, लेखक ने कहा धनु चाची से कि उस दिन तो आपको बहुत डांट रही थी दादी, आप आप क्यों उनकी तारीफ़ कर रहे हो? तो वह तो बड़े, वह तो बड़े लोगों का काम है बाबू, रुपया देकर डांटे भी ना तो क्या लाभ। उसने कहा कि वो तो बड़े लोग हैं तो डांटते रहते, कोई बात नहीं, उसकी कोई बुरा मानने की कोई बात नहीं है, है ना। तो उसने कहा यदि वो डांट भी देते पैसे देने के बाद तो क्या उससे उससे लाभ तो होगा ही नहीं। मैं मन ही मन इस तर्क पर हंसा और हंसता हुआ आगे बढ़ गया। उसने कहा कि उसके इस तर्क पे मैं हंसता हुआ आगे बढ़ गया। किशन की विवाह के दिनों की बात है। विवाह के चार पांच रोज पहले से ही औरतें रात भर गीत गाती हैं। विवाह की रात में को अभिनय भी होता है। यह प्रायः एक कथा का हुआ करता है। उसमें विवाह से लेकर पुत्रोत्पत्ति तक के सभी दृश्य दिखाए जाते हैं। सभी पार्ट औरतें ही करती हैं। मैं बीमार होने के कारण बारात में ना जा सका। मेरा ममेरा भाई राघव दलान में ही सो रहा था। वह भी बारात में जाने के बाद पहुंचा था। औरतों ने उस पर आपत्ति की। तो उसने कहा कि किशन, उसने फिर उसको याद आया, किशन भैया की शादी की बात याद आई, है ना। तो उसने कहा विवाह के चार पाँच रोज से पहले की बात है, उनके यहाँ औरतें रात को आकर करती आती, आती होंगी रात भर और गाने गाती हैं, और विवाह की रात को क्या करते हैं, वो नाटक करते हैं। जब बारात चली जाती है, औरतें घर पे रहती थी, उस जमाने में कोई बारात में नहीं जाता था। तो उसने कहा कि तो एक कथा करती थी वो, एक मतलब नाटक खेला करती थी, उसमें विवाह से लेकर जो पुत्र उत्पत्ति की तक का वो क्या करते थे, अभिनय करते थे, सभी दृश्य दिखाते थे और उसको कौन करती थी, जो गाँव की जो औरतें थी वो आपस में ही करा करती थी। तो उसने कहा कि मैं बीमार था तो इसलिए मैं बारात में नहीं जा सका, और जो उनका मेरा मेरा जो भाई था राघव, वो क्या बरामदे में सो रहा था, है ना। और उसने कहा कि वो भी क्योंकि आया होगा जब तो तब तक बारात निकल गई होगी, तो इसलिए वो भी बारात में नहीं जा सका। तो औरतों ने आपत्ति करी कि भाई ये लड़के यहाँ पे सो रहे हैं, आप इनको हटाओ यहाँ पर से। दादी माँ बिगड़ी, लड़के से क्या पर्दा, लड़के और ब्राह्मण का मन एक सा होता है। तो दादी माँ ने कहा कि इन लड़कों से क्या आपत्ति है आपको, है ना। तो दादी ने कहा कि इन बच्चों से क्या पर्दा, लड़के और ब्राह्मण तो एक जैसे होते हैं, तो इनसे क्या पर्दा करना है आपको, है ना। मुझे भी पास की एक चारपाई पर चादर उड़ाकर दादी माँ ने चुपके से सुला दिया। हंस, बड़ी हँसी आ रही थी, सोचा कहीं जोर से हंस दूँ भेद खुल जाएगा, तो बाहर तो तो निक, बाहर सॉरी बाहर सॉरी तो तो निकाल बाहर किया जाऊंगा। पर भाभी की बात पर हँसी न रुक सकी और भांडा फोड़ हो गया। तो उसने कहा कि दादी ने चुपके से उसे चादर उड़ाई और वहीं पास में चारपाई पर सुला दिया, है ना। और लेखक को लगा कि मुझे बहुत हँसी आई थी उनका नाटक देखकर, मैं सोचा कि कहीं जोर से ना हंस जाऊँ, है ना, भेद खुल जाएगा। तो उसने बहुत कोशिश करी, लेकिन कोई भाभी ने कोई बात करी होगी और जिससे कि उनको बहुत ज़्यादा हँसी आ गई और उनका भांडा फोड़ हो गया ना। देबू की माँ ने चादर खींच ली, कहो दादी यह कौन सा बच्चा सोया है, बेचारा रोता है, शायद दूध शायद दूध तो पिला दूं। हाथापाई शुरू हुई, दादी माँ बिगड़ी, लड़के से क्या क्यों लगती है, है ना। तो उसने कहा, देबू की माँ ने उसकी चादर खींच ली कि जो वो हंसा होगा जोर से, तो उसने कहा दादी माँ ये कौन सा बच्चा सो रखा है ना, आपको बच्चा दिख रहा है ये, तो ठीक है मैं इसे दूध पिला देती हूँ, है ना। तो उसकी जो चादर चादर की खींचातानी होने लगी होगी देबू की माँ के साथ। तो दादी ने कहा कि लड़के से क्यों लड़ रही हो तुम इस तरह से। सुबह रास्ते में देबू की माँ मिली, कल वाला बच्चा भाभी। मैं वहाँ से जोर से भागा और दादी माँ के पास जाकर खड़ा हुआ, है ना। और जब रास्ते में फिर अगले दिन सुबह को कौन मिली, देबू की माँ मिली, है ना। तो उन्होंने किसी को भाभी को बोला होगा कि देखो वही कल वाला बच्चा जो कल अंदर सो रखा था, है ना। तो लेखक जल्दी से भागा, अपनी दादी माँ के पास जाकर खड़ा हो गया। वस्तुतः किसी प्रकार का अपराध हो जाने पर जब हम दादी माँ की छाया में खड़े हो जाते हैं, अभयदान मिल जाता है। तो उसने कहा कि आपने देखा होगा कि घर में भी आप लोगों को यदि डांट पड़ती होगी, है ना, किसी के घर में दादा दादी होते हैं तो मम्मी पापा डालते हैं, तो आप लोग किसके पास जाते हो, दादी के पास चले जाते हो ना, छुप जाते हो दादी के पास जाकर। उसी तरह से जैसे ही लेखक को उन्होंने चिढ़ाया तो लेखक भी अपनी दादी माँ के पास जाकर खड़े हो गया और उसको वहाँ पे अभयदान मिल गया, मतलब उसकी जान बच गई। स्नेह और ममता की मूर्ति मूर्ति दादी माँ की एक एक बात आज कैसी कैसी मालूम होती है, है ना। तो उसने कहा कि उन्हें सब अपनी दादी की जो पुरानी बातें थी, है ना, प्यार भरी बातें, सारी अपनी दादी की की बातें याद आ रही थी। परिस्थितियों का वात्य चक्र जीवन को सूखे पत्तों का कैसा नचाता है, इसे दादी माँ खूब जानती थी, है ना। उसने कहा कि हमारी जो परिस्थितियाँ होती है जीवन की, है ना, तो जीवन में जो बवंडर आते हैं, सुख दुख आते हैं, तो सूखे पत्ते के पत्ते सा कैसा नचाता है। उसने कहा कि जैसे सूखा पत्ता हवा में उड़ता रहता है ना, तो उसने कहा उसके बारे में दादी माँ खूब जानती थी कि हमारे जीवन में जो सुख दुख आते हैं, है ना। दादा की मृत्यु के बाद ही से ही वे बहुत उदास रहती थी। उनका उसके जब दादा की मृत्यु हो गई तो उसकी दादी क्या होगी, बहुत ज़्यादा उदास हो गई। संसार उन्हें धोखे की टट्टी मालूम होता है। तो उन्होंने कहा कि उन्हें लगता था कि सारे संसार के लोग क्या करते हैं, धोखा देते हैं। दादा ने ने उन्हें स्वयं जो धोखा दिया, वे वे सदा उन्हें आगे भेजकर अपने पीछे जाने की झूठी बात कहा करते थे। उन्होंने कहा कि उन्होंने दादा ने उन्हें स्वयं उनको धोखा दिया था, है ना। वे सदा उन्हें आगे भेजकर अपने पीछे जाने की झूठी बात कहा करते, मतलब उन्हें कहते थे कि मैं हमेशा तुम्हें तुम जाओगे पहले, उसके बाद मैं मरूंगा। तो उन्हें वो लगता था कि उसके दादा ने उनसे झूठी बात कही थी, है ना, वो अपना आप चले गए और मुझे ही दुनिया में छोड़ गए। दादा की मृत्यु के बाद कुकर मुत्ते की तरह बढ़ने वाले मुंह में राम और बगल में छुरी वाले दोस्तों की की शुभ चिंता ने स्थिति और भी डामाडोल कर दी। उन्होंने कहा कि जैसे दादा मरे तो उनके जो और दोस्त थे तो उनकी जो है, आपने देखा होगा कि जब आप पे दुख पड़ते हैं तो आपके जो शत्रु होते हैं वो दिखाई देने लग जाते हैं कि कौन कौन से हमारे शत्रु है, कौन हमारा दोस्त है। तो उसी तरह से उनका हुआ। तो उन्होंने कहा मुँह पे तो खूब अच्छी अच्छी बातें करते थे, लेकिन पीठ पे छुरा घोंपने वाले जो दोस्त थे वो काफ़ी दिखाई देने लगे थे, है ना। और उस स्थिति ने जो उनकी जो परिस्थितियाँ थी उनमें जो डामाडोल कर दी उनकी आर्थिक स्थिति को भी और उनकी जीवन को भी, है ना। दादा के श्राद्ध में दादी माँ के दादी माँ के मना करने पर भी पिताजी ने जो अतुल्य संपत्ति व्यय की थी वह घर की घर की तो थी नहीं। उन्होंने कहा कि दादा का जब श्राद्ध हुआ तो उसके पापा ने क्या करा, जो उनकी जो संपत्ति थी सारी, है ना, अतुल मतलब असीम संपत्ति जो थी उन्होंने व्यय की खर्च कर दी उनके दादा के श्राद्ध में, और वो घर की तो थी नहीं, है ना। दादी माँ अक्सर उदास रहती थी। उन्होंने कहा फिर उसकी दादी माँ उदास रहने लगी थी। दादी माँ अक्सर उदास रहा करती थी। माघ के दिन थे, कड़ाके का जाड़ा पड़ रहा था, पछुआ का सन्नाटा और पाले की शीत हड्डियों में घुसी पड़ी। शाम को मैंने देखा दादी माँ गीली धोती पहने कोने वाले घर में एक संदूक पर दिया जलाए हाथ जोड़ बैठी है। उनकी स्नेह कतार आंखों में मैंने आंसू कभी नहीं देखे थे। मैं बहुत देर तक मन मारे उनके पास बैठा रहा। उन्होंने आंखें खोली, दादी माँ, मैंने धीरे से कहा, है ना। तो उन्होंने कहा कि अक्सर उनकी दादी माँ जब से दादाजी गुजरे थे तो दादी माँ उदास रहने लगी थी और माघ का महीना था, बहुत ठंड पड़ रही थी, कड़ाके की ठंड। उसने कहा कितनी ठंड थी कि वो जो पाले की जो मतलब पाला पड़ता है ना, ओस जो पड़ती है, उसकी जो सीट थी वो हड्डियों तक घुसने, ऐसा लगता कि हड्डियों तक घुस गई हो, इतनी ठंड पड़ रही थी कड़ाके की। और शाम को मैंने देखा कि दादी माँ गीली धोती पहने हुए एक कोना वाला जो घर रहा होगा उसमें संदूक पर दिया जलाए हाथ जोड़कर बैठी हैं, है ना। उन्होंने कहा कि उन्हें इसने कतार की आंखों में, उनके जो जिन आंखों में प्यार दिखाई देता, उन्होंने कभी भी मैंने आंसू नहीं देखे थे, है ना। मैं बहुत देर तक मन मार के उनके पास बैठा रहा कि दादी क्या कर रही है, है ना। उनके उन्होंने जब आंखें खोली तो उन्होंने मैंने कहा दादी माँ, उन्होंने लेखक ने क्या कहा, धीरे से कहा दादी माँ, है ना। बाकी आपका जो पाठ है मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में पढ़ाऊंगी। धन्यवाद।